नमस्कार, स्वागत है आपका न्यूज 69 में मैं हूँ आपके साथ अंकिता और बढ़ते हैं इस वक्त की बड़ी खबर की और भोपाल में कन्या भोच के बाहने दो बच्चियां अगवा कर ली गई गट्या पुलस चौकी के नसी कर्फियों वाली मातमंदर के बाहर की है यहां एक महिला अपने दो बेटियों के साथ पहुची थी तब ही दो अन्य महिला हैं उसके पास आई उन्होंने का कि हमें कन्या भोच कराना है आपकी बच्चियों को हमारे साथ भीज दीजिए इन्हें भोजन कराने के बाद वापस आपके पास छोड़ जाएंगे इसके बाद दोनों महिला हैं बच्चियों को लेकर चली गई आपको बता दे की घटना शेनिवा सुबह करीर दस बच्चे किये जब बच्चियां रात तक नहीं लोटी तो परेजन थाने पहुची और शिकायत दरच कराई पुलस की पास छी में बच्चियों की तलाश में जुटी होई हैं रविवार को कुछ जगा दविश भी दी गई मामले की जाच के दोरान XCCTV फुटेज पुलस के हात लगा है जिसमें एक महिला चोटी बच्ची को गोद में ले जाती दिखाई दे रही है चबकि कुछी जो दूसरी में में बड़ी बच्ची का हाथ पकड़ाए वह उसे पैगर ले जुआ रही है कर दोब बच्ची का रही है झाल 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 आपको बता दे कि शुनवाद देवाद परेजनों की शिकाइट पर को लेस्न केस तरच कर लिया है। सिसी टीवी कैमरो में महिलाओं की लोकेशन रेद खाट तक मिली है। यहां से आगे उनकी लोकेशन नहीं मिली है अलकि पुलिस ने बच्चियों की तलाश में रविवाद सुबा प्लैटिनम प्लासा के एक फ्लैट में दबिश दी यहां फिलाल बच्चियों का सुरागात नहीं लगाएं। बिसीपी रियास इवाद नहीं बताए कि मासूम बच्चियों की तलाश में थाना को उत्वाली और क्राइम ब्रांच सहेत 5D में चुटी हैं। फुटेज के आधा पर महिलाओं की तलाश की चुआ रही है फिलाल अग्यात दो महिलाओं पर बैला फुसला कर अपरण कने का केस तरच किया है। और पुलिस ने उसका थोड़ा ट्राकिंग भी किया है। देर रात में खरवाल एक दूंड रहते हैं उनको उसके बाद में देर रात पुलिस के पास रिपोर्ट आई थी तो पुलिस ने तुरंदर फयार रेजिस्चर करके वो जो जहाँ जिस और रिक्षा में ये और रिक बच्छी है और एक छोटी एक साल की बच्छी है तो माबाब जो है उनके उजयन जिले में रहने वाले हैं और कुछ दिन पहले लोग यहां पर आया थी अभी मजदूरी वगरे कर रहा हैं तो अभी हम लोग उस पर इन्वस्टिकेशन करें तो फर्स प्राइमेरी अभी तक पर आपकी क्या राय हमें कॉमेंट सेक्शन में जरूर बताएं तब तक के लिए धन्यवाद